आज की इस नई वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि dakpay एप्लीकेशन में जो है दो अकाउंट को कैसे लिंक किया जाता है, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पहले से आपका तो एक अकाउंट लिंक है, लेकिन दूसरे अकाउंट को कैसे वही dakpay एप्लीकेशन में कैसे लिंक किया जाता है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। पहले अगर इस चैनल पे आप नए तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो सबसे पहले dakpay एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इंटरफेस आएगा तो यहाँ पे आप पासवर्ड से भी login कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट से भी login कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं कैसे आपको इसमें बैंक अकाउंट लिंक करना है। ये दूसरा वीडियो है dakpay पे, अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं जाके का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपको लिंक करना है अकाउंट तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अकाउंट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लस का एक आइकन आपको मिल रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पे मेरा पहले से यहाँ पे मैंने लिंक करके रखा है। उसके बाद अगर हमको दूसरा अकाउंट लिंक करना है तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम जो भी बैंक हमको लिंक करना है उस बैंक को सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद देखिए UPI pin does not accept, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाता है यूपीआई आईडी, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद लिंक कर देंगे यूपीआई आईडी, यही यूपीआई आईडी। उसके बाद सेट नाउ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पूछा जाता है सेट यूपीआई पिन, जो कि आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अगर ग्राहक हैं और आपको जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन में वर्चुअल डेबिट कार्ड मिला होगा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड को यहाँ पे आप प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे। चलिए हम पासवर्ड देके login कर लेते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक आपको ऑप्शन मिलेगा रुपये कार्ड का, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद वर्चुअल डेबिट कार्ड के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड यहाँ पे मिल जाएगा। अगर इसको डिटेल आपको पता करना है तो यहाँ पे व्यू कार्ड डिटेल पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एम पिन इंटर करना होगा, तो यहाँ पे कंफर्म बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डिटेल मिल जाएगा वर्चुअल डेबिट कार्ड का क्या होता है, सी वी वी नंबर क्या है, एक्सपायरी डेट है क्या, कार्ड का फुल डिटेल है, इस तरीके से आप पता कर सकते हैं। और इसी डिटेल की मदद से हम आपको आज यूपीआई पिन भी बनाने के लिए इस वीडियो में बता देते हैं। तो इसी डिटेल को यहाँ पे इंटर करना है, जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख, यहाँ पे आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड का इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के वर्चुअल डेबिट कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट का यहाँ पे आप नंबर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी डेट देंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे, कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद यहाँ पे आपको इंटर ओटीपी पे आपको इंटर कर देना है। ओटीपी देने के बाद आपको कौन सा यूपीआई पिन सेट करना है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं।
तो सेलेक्ट करने के बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए जो आप पिन दे रहे थे वही आप यहाँ पे दे देंगे। फिर से राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ आपको वेट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीआई पिन क्रिएट सक्सेसफुल यहाँ पे हो चुका है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे आप बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो ये रहा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमको बैलेंस चेक करना है। तो अवेलेबल बैलेंस यहाँ पे रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमको यूपीआई पिन देना पड़ेगा और पिन देने के बाद यहाँ पे हम जो है इजी तरीके से बैलेंस चेक कर सकते हैं। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्ताईस सौ इक्यासी रुपया तैंतीस पैसा मेरे अकाउंट में बैलेंस है। इसी तरीके से आप dakpay एप्लीकेशन में दो दो अकाउंट को यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। और अगर आप फर्स्ट वाला वीडियो नहीं देखे हैं किस तरीके से इसमें रजिस्ट्रेशन किया जाता है, आपको लिंक करना है, वो वीडियो का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप जाके देख सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपका रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। अगर आपके मन में कोई और भी टॉपिक चल रहा है तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, उस पर भी बहुत जल्द वीडियो आ जाएगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।